Hello everyone, welcome back to my channel. आशा करती हूँ कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। और अभी है मॉर्निंग का टाइम, नहाना धोना हो गया है हमारा और झाड़ू पोछा भी हो गया, मशीन लगा रखी है, कपड़े धुल रहे हैं। और ये मैंने राइस भिगो के रखे हैं, वो दिखा रही थी आपको मैं। आ, मैं बना रही हूँ खीर, क्योंकि दूध काफ़ी बचा हुआ पड़ा है, हस्बैंड बाहर गए हुए हैं तो बच्चे दूध पीते ही नहीं हैं, तो दूध काफ़ी रखा था। तो मैंने कहा चलो खीर बना के दूध पिला देते हैं बच्चों को, खीर पी लेंगे, दूध उनको कम पसंद है। तो मैंने यहाँ पे दूध चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए, और आलू की सूखी सब्ज़ी बना दूँगी तो खीर के साथ अच्छी लगेगी। तो दो आलू लिए बड़े बड़े मैंने, उसको छील रही हूँ। और वड़े बनाए थे तो कढ़ाई रखी हुई है, तो मैंने कहा चलो पूरियाँ भी बना देंगे, तो वो पूरी भी बनाऊँगी, तो खीर और आलू की सब्ज़ी और पूरी हो जाएगी। तो अभी मान्या यहाँ से फ्रिज में से निकाल रही है किशमिश। वैसे इनको पसंद नहीं है किशमिश, पर मैंने कहा चलो थोड़ी सी तो डाल दो, तो वो निकाल रही है। उसको किचन में मैं जब काम करती हूँ ना तो हेल्प करना बहुत अच्छा लगता है। तो कुछ ना कुछ बार बार आके पूछती है, मैं कुछ हेल्प करूँ, मैं कुछ हेल्प करूँ। तो मैंने कहा ठीक है चलो कर लो। तो वो यहाँ इसमें मैंने बोला चलो कटोरी में निकाल लो थोड़ी सी। अब बोल रही है कि और क्या करना है, और क्या हेल्प कर लूँ। तो मैंने मैंने बोला ठीक है बादाम कूट लो। तो वो लेके आई है बादाम, वो कूट लेगी वो। और मैंने इधर आलू कट कर लिए हैं, एक आलू कट कर लिया, अब दूसरा कर रही हूँ कट। अब आलू कट गए हैं तो मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई, उसमें डाला है थोड़ा सा ऑयल। छोटी कढ़ाई चढ़ाई क्योंकि दो ही आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ मैं। और प्लेन बनाऊँगी, सिंपल, बिल्कुल बिना लहसुन प्याज की। थोड़ा सा राई डाली है, थोड़ा सा जीरा, करी पत्ता डाल दिया है और ये आलू डाल रही हूँ। जो हल्दी मिर्च मसाले होते हैं वही मसाला डाल के बना रही हूँ, बाकी कुछ नहीं। दूध में बॉईल आ गया है तो मैंने यहाँ पे राइस डाल दिया है। साथ साथ में ये भी उबलता रहेगा, उधर सब्जी भी हो जाएगी।
इस तरीके से काम फटाफट हो जाते हैं कि उसी टाइम में, एक ही टाइम में हमारे दो काम एक साथ हो रहे हैं। तो आलू को मैंने ढक लिया है डाल के, हिला के, ताकि वो थोड़े भुन जाए। भुनने के बाद टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्जी का, तो इसलिए मैंने आलू को भुन रही हूँ। कुछ भी नहीं डाला है मसाले अंदर, थोड़ा भुन जाएंगे फिर मसाले डालूँगी। ढक दिया है। अब ये लेके आई हूँ मैं फ्रिज से दूध का मसाला। इसमें सारे ड्राई फ्रूट है, काजू, बादाम, पिस्ता, खसखस, जायफल, इलायची सारे ही हैं, इसलिए मैंने तीन चम्मच भर के ये डाल दिया है। केसर वगैरह सब इसके अंदर ही है, तो कुछ अलग से डालने की ज़रूरत नहीं, सब मिक्स ही है। आलू मेरे भुन चुके हैं ये, तो अब इसमें मसाला डाल देंगे, लाल मिर्ची, हल्दी, नमक। नमक डाल दिया, अब मिक्स कर लेंगे सबको, फिर ढक दूँगी थोड़ी देर के लिए। अब ये आटा ले लिया है, ऑयल डाला है थोड़ा सा। इधर सब्जी पक रही है, इधर खीर हो रही है, साथ में पूरी का आटा भी लगा लूँगी। हम तीन लोग ही हैं, थोड़ा सा आटा लगाना है तो वो लगा लूँगी। अजवाइन डाला है, नमक डाला है, थोड़ा सा दो चम्मच जितना ऑयल डाला है। आटा लग गया है मेरा, इसको ढक कर रख दूँगी, थोड़ा सा ऑयल लगा के ऊपर। तो आटा रख दिया है। खीर देख चेक कर लेंगे राइस दबा के, राइस सॉफ्ट हो गया तो खीर रेडी है। तो खीर रेडी है तो मैंने इसमें डाल दी किशमिश, वॉश किए करके डाला है मैंने किशमिश को। और अब यहाँ पे थोड़ा सा क्लीनिंग कर लेंगे, फिर उसके बाद मैं उतार लूँगी पूरियाँ और मेरा काम ख़त्म। अब ये डाल दिए बादाम कुटी हुई एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए, और ये चीनी। एक बार अभी सब्जी को चेक कर लिया है, हिला लिया, टमाटर डाल दिया अंदर, एक टमाटर डाला है मैंने, और थोड़ा धनिया पाउडर डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे और साइड में रख दूँगी इसको अभी मैं। और ये पूरी की तैयारी, कढ़ाई चढ़ा दी है। वड़े बनाए थे तो पिछले व्लॉग में, तो वो कढ़ाई रखी थी, तो चलो मैं इनका पूरियाँ बना लेते हैं। तो ये सारे बॉल बना दिए छोटे छोटे एक ही साइज़ के, और एक छोटी पूरी बनाई है ताकि तेल गर्म हुआ कि नहीं वो चेक कर सकूँ, तो वो डाल दिए मैंने। और पूरियाँ बनाना स्टार्ट कर दिया है मैंने, क्योंकि तेल गर्म हो चुका है। अब ये मानिया आ गई वो छोटी पूरी खाने के लिए, वो हमेशा ऐसा ही करती है। ये देखिए छोटी पूरी है, उसे पता है छोटी पूरी होगी होगी, तो वो ढूंढने के लिए, वो जब भी पूरी बनती है वो आके यहाँ खड़ी हो जाती है छोटी पूरी के लिए।
तो खाना हमारा रेडी हो गया है, kheer puri, आलू की सब्ज़ी और चटनी।
खाना बन गया है, खाना खा लेते हैं पहले, फिर आज मुझे जाना है मार्केट, थोड़ा सा कुछ काम है और मार्केट खुल गया है, तो मौसम भी ठीक लग रहा है अभी तक, तो धूप निकली है, बारिश नहीं है अभी, तो देखती हूँ जा पाऊंगी तो कुछ लाना है ले आऊंगी, तो फिर बाद में मिलती हूँ आपसे।
तो खाना खाने के बाद मैंने सोचा क्लीनिंग वगैरह कर ही लेती हूँ, फिर ही मार्केट जाती हूँ, ताकि आके फिर सब कुछ ऐसा ना मिले। तो यहाँ पे थोड़ा क्लीन किया है, जो खाली करनी थी खीर वगैरह खाली किया, बर्तन क्लीन करने कल कर रही हूँ। तो ये करके जाओ तो ठीक रहता है ना, फिर आके मार्केट से सब सामने मिलता है, इतना बर्तन वगैरह तो होता नहीं है। तो मैंने सोचा चलो क्लीन कर लेते हैं। और ये देखिए क्लीन करने के बाद देखा तो मौसम ये हाल है, बारिश स्टार्ट हो गई। तो मेरा फिर जाना कैंसिल हो गया। मुझे बारिश में बाहर निकलना बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है। और यहाँ पर ये देखिए मान्या बिल्ली बनी हुई है, बड़ी वाली बिल्ली। ये अक्सर ऐसे ही करती थी, आज इसको मस्ती सूझ रही है। और ये देखिए बेडरूम से कितनी तेज़ बारिश हो रही है। और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching.